आज के वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसे यूजफुल किचन टिप्स लेके आई हूँ, जिससे आपके रोज़ का काम आसान और बेहतर हो जाएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Priti Rasoi में। वीडियो देखने के बाद अगर आपको पसंद आएगा वीडियो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और दोस्तों के साथ ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि इसका लाभ उनको भी मिले। तो चलिए देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपके पास भी इस तरीके का गेहूं, चावल या दाल का प्लास्टिक वाला बोरी है तो आप इसे बिल्कुल भी मत फेंकिएगा, आप इसे अपने वॉश बेसिन के लिए यूज़ कर सकती हैं। तो बोरी के ऊपर वाले हिस्से के दोनों लेयर को बराबर कर लेना है। उसके बाद आपको इसके एक कॉर्नर पर इस तरीके से हाथ को रखना है और दोनों साइड से इसे कट करना है। तो हथेली से थोड़ा सा बड़ा इसे काटना है। आप चाहे तो इसके दोनों साइड में इस तरीके से मार्क लगा लें, उसके बाद काटें या फिर ऐसे ही काट लें। तो फ्रेंड, वीडियो देखने के बाद आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप मेरे वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रही हैं, मुझे खुशी होगी। आपको बोरी को इस तरीके से काट कर अलग कर लेना है। उसके बाद इसके दोनों लेयर को बराबर करना है। बोरी के दो साइड को सिलकर इसे पॉकेट के जैसे बना लेना है। तो मैं इसको हाथ से सिल रही हूँ, आप चाहे तो मशीन पर भी सिल सकती हैं, जल्दी भी होगा और आसान भी रहेगा। तो मैं इसे हाथ से इस तरीके से सुई धागे से सिल लेती हूँ। जब दोनों साइड से ये अच्छे से सिल जाएगा और लास्ट में यहाँ पर आपको अच्छे से गांठ लगा देना है ताकि जो हमने सिलाई किया है वो खुले नहीं और ये कुछ इस तरीके का बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए इसे यूज कैसे करना है वो देख लेते हैं। तो हमारे वॉशरूम में जो वॉश बेसिन रहता है उसका यूज़ तो फैमिली मेम्बर में हर कोई करता है, मगर इसे क्लीन जब करना होता है तो वो जिम्मेदारी हमारे ऊपर ही रहती है। तो वॉश बेसिन को कभी भी डायरेक्ट हाथ से नहीं क्लीन करें, क्योंकि इसके अंदर जो गंदगी रहता है या फिर जो कीटाणु रहते हैं वो सारे हमारे हाथ में आ जाते हैं। तो आप क्या करें कि वॉश बेसिन को क्लीन करने से पहले आप इसे हाथ में इस तरीके से पहन लें। उसके बाद आप इसमें डिटर्जेंट या फिर जो भी डालकर इसे क्लीन करती हैं वो डाल दें और बस इस तरीके से रब करें। ख़ास बात यह है फ्रेंड कि आपको इसमें कोई स्क्रबर भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो बोरी रहता है वो थोड़ा खुरदुरा रहता है, जिसके वजह से ये बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग कर देगा और साथ ही साथ आपका हाथ भी गंदा नहीं होगा।
और आप इससे अपने वॉशरूम के टाइल्स वगैरह को भी साफ़ कर सकती हैं। बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है। और ख़ास बात यह है कि आप इससे कहीं पर भी क्लीनिंग करेंगी, आपको किसी स्क्रबर या ब्रश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब आप क्लीनिंग कर लें तो इसे आप अच्छे से धो लें, उसके बाद आप इसे कहीं पर भी लटका दीजिए, ये अच्छे से सूख जाएगा। और ये देखिए जो आपका हाथ है वो भी एकदम क्लीन रहेगा, ना ही डिटर्जेंट लगेगा और ना ही कोई गंदगी आपके हाथ में लगेगा। अगर आपके हाथ में कुछ प्रॉब्लम है तो उस टाइम पर भी आप इसको पहनकर क्लीनिंग कर सकती हैं। बैंगन का भरता खाना बहुत लोगों को पसंद रहता है, मगर कुछ लोग ऐसे रहते हैं कि ये नुकसान करता है, इसकी वजह से भी नहीं खाते हैं, क्योंकि इसका जो गुड़ रहता है वो थोड़ा ज़्यादा गैस बनाता है। यानी इसे जब हम खा लेते हैं तो उसके बाद जिसको एसिडिटी गैस का प्रॉब्लम रहता है उनका वो प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाता है, यानी बढ़ जाता है। तो आज मैं आपको भरता बनाने से पहले बैंगन के साथ क्या करें जिससे ये आपको बिल्कुल भी नहीं नुकसान करेगा और आप इसे एकदम शौक से खा सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले बैंगन को अच्छे से आप धो लें, उसके बाद इसके बीच में इस तरीके से कट लगा लें। कट लगाने के बाद आप इसे चेक कर लें कि इसमें कीड़ा वगैरह तो नहीं है। फिर तीन से चार लहसुन की कली ले लें और उसका छिलका निकाल कर बैंगन के अंदर डाल दें इस तरीके से। अगर आप तीखा खाना पसंद करती हैं तो आप इसमें एक हरी मिर्च भी डाल दें। हरी मिर्च भुन जाएगा और उसके बाद आप जब बैंगन के चोखे में डालेंगे तो बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आएगा। बैंगन में लहसुन डालने से ये बिल्कुल भी नहीं नुकसान करेगा, आपको बिल्कुल भी गैस नहीं बनाएगा। मगर आगे जो टिप मैं आपको बताऊंगी उसे भी आप फॉलो करिएगा, जिससे ये आपको बिल्कुल नहीं नुकसान करेगा और एकदम शौक से आप इसे खा सकती हैं। अब टमाटर और बैंगन के ऊपर थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे और अच्छे से इसे लगा देंगे बैंगन और टमाटर में। सरसों का तेल लगाने से बैंगन बहुत जल्दी पक जाएगा, जिससे आपकी गैस और समय दोनों की बचत होगी। साथ ही साथ जब इसका छिलका निकालेंगी तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और आप यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ करिएगा, यानी मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल चोखे में बहुत ही अच्छा लगता है। आप बैंगन का चोखा जब बनाती हैं तो मस्टर्ड ऑयल का ही यूज़ करिए, देखिए उसका जो टेस्ट है वो और भी अमेजिंग हो जाएगा। तो यहाँ पर अब बैंगन को भून लेंगे और जब बैंगन ठंडा हो जाएगा तो छिलका निकालने के बाद आप इसका बीज भी निकाल दीजिएगा, फिर ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा।
जब भी हम bra नया नया ख़रीद कर लेके आते हैं तो ये एकदम फिट रहता है, मगर ये जब पुराना हो जाता है तो इसका जो रबड़ है यानी लास्टिक है ये पूरा खींच जाता है, जिसकी वजह से इसका फिटिंग ख़राब हो जाता है, बहुत ज़्यादा ढीला हो जाता है। किसी का नीचे की साइड से ढीला हो जाता है तो किसी का ऊपर के साइड जो ये पट्टी है ये ढीला हो जाता है। तो आज हम पुराने bra को एकदम नए जैसे बनाएंगे। ना ही इसमें हम कुछ काट पीट करेंगे और ना ही सिलाई करेंगे। बिना सिलाई किए हम इसे टाइट करेंगे। तो फ्रेंड, एक बर्तन में डेढ़ गिलास के करीब ठंडा पानी लेना है। फ्रिज का पानी लें, एकदम ठंडा। अब इसमें हम थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े डालेंगे। तो इस तरीके का आइस क्यूब ले लें और इसके अंदर आप डाल दें। तो बस 15 से 20 आइस क्यूब डाल दें। उसके बाद जितने भी आपके bra ढीले हो गए हैं उन्हें इसके अंदर डाल दें। फिर इसके ऊपर से भी आइस क्यूब डाल दें। तो 15 से 20 आइस क्यूब इस तरीके से ऊपर से डाल दें। ये एकदम अच्छे से ठंडा हो जाएगा। और जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसका जो रबर है वो अपने शेप में आ जाएगा, यानी जितना भी रबड़ खींचकर बड़ा हो गया है उतना वो वापस सिकुड़ कर छोटा हो जाएगा, यानी पहले जैसा ये टाइट हो जाएगा। तो अब इसे रख दें और जब तक पानी रूम टेम्परेचर पर नहीं आ जाता, नॉर्मल नहीं हो जाता, तब तक आप इसे इसमें रहने दें। जब पानी नॉर्मल हो जाएगा, रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा, उसके बाद आप bra को निकाल कर इसमें का पानी निचोड़ लें। तो निचोड़ने के लिए आप इस तरीके से दबाकर निचोड़ें, ऐसे घुमाकर मत निचोड़ें, नहीं तो इसका जो रबर है वो ख़राब हो जाएगा। और वैसे भी रबड़ वाले कपड़े को आप कभी भी इस तरीके से घुमा घुमा कर मत निचोड़िएगा, नहीं तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, इसका जो रबर है पहले से टाइट हो गया है। अब इसे आप छाँव में सुखा लें। आप चाहे तो धूप में भी सुखा सकती हैं, मगर धूप इतना तेज़ है कि बहुत ज़्यादा टाइम के लिए मत सुखाइएगा, नहीं तो तेज़ धूप से भी जो रबड़ वाले कपड़े रहते हैं उनका रबड़ ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड, इन सारे टिप्स से आपके पैसे की बचत होगी, समय की बचत होगी और आपका काम आसान भी होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आई हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही यूजफुल टिप देखने के लिए। अपने फैमिली और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उनको भी लाभ मिले इन टिप्स का।